Himachal Pradesh में कांग्रेस की सरकार ने आज दूसरा बजट प्रस्तुत किया है और मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू जी ने जिस प्रकार से बजट में फिर से झूठ बोलने का प्रयत्न किया है, लोगों को गुमराह करने का प्रयत्न किया है, मैं मानता हूं कि अब की बार इसमें वो सफल नहीं होंगे। देखिए, झूठ बोलने की ये सारी बातें बार-बार इस प्रकार से करना, लोगों का भरोसा टूट चुका है, लोग विश्वास नहीं करेंगे, भरोसा नहीं करेंगे। सत्ता में आने से पहले झूठ बोला, झूठी गारंटियां दे करके गारंटी पूरी नहीं हुई, फिर सत्ता हासिल हुई तो पहला बजट प्रस्तुत किया, जो घोषणा की उनमें से 95% जो योजनाएं उनने घोषणा की ही, जो वादे उनने किए थे पहले बजट में, उनमें से कुछ काम हुआ ही नहीं। और उसके बाद अभी हाल ही में इस बजट में जो मुख्यमंत्री जी फिर से झूठ बोल करके लोगों को गुमराह करने की दिशा में प्रयत्न कर रहे हैं, क्योंकि उनको अच्छी तरह से मालूम है कि लोकसभा का चुनाव आने वाले समय में है, तो लोकसभा के चुनाव से पहले फिर झूठ बोल करके गुमराह किया जाए, तो मैं समझता हूं कि Himachal Pradesh की जनता इसको सिरे से नकारेगी, सिरे से खारिज करेगी। सबसे बड़ी बात, बड़ी बात तो यही कहूंगा कि Himachal Pradesh में इस बजट में किसी भी वर्ग के लिए कोई राहत नहीं है। कर्मचारियों की अगर बात कहते हैं, कर्मचारी हितैषी की बात उनने कही, अभी तक इस बजट में कोई उस बात का जिक्र नहीं है। ओपीएस की बात कहते कहते अपने आप वो उसमें उलझ करके रह गए कि ओपीएस में अब आने वाले समय में जिक्र आज बजट में नहीं किया है, लेकिन हकीकत है इस बजट के बाद जब लोकसभा का चुनाव होगा, जो ओपीएस के लोगों को भी निराशा इसमें हाथ लगने वाली है, क्योंकि 50% लास्ट पे ड्रॉन की जो पेंशन की उनकी एक सुविधा है उसको कम करने की दिशा में प्रयत्न चल रहा है। मैं ये बड़ा साफ कह रहा हूं, उसको 30% करने की दिशा में चीजें चल रही हैं। और दूसरी बात, क्या ये सत्य नहीं है कि जहां पूरा साल वो कोसते रहे Himachal Pradesh में पूर्व सरकार को कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने ऋण लिया, आपने तो Himachal Pradesh में ऋण इस कदर लिया कि तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। 14 महीने में 14,000 करोड़ रुपए का ऋण लिया, जिसको खुद उन्होंने आज स्वीकार किया अपने बजट में, अपने बजट स्पीच में भी। इसके अलावा आगे बढ़ करके हम इस बात को अगर देखें, आज आप बहुत ज्यादा कह रहे हैं कि एमएसपी हम आपने दूध के लिए सुनिश्चित कर दी। अरे आपने वादा तो ये किया था कि गाय का दूध सौ रुपये लीटर और भैंस गाय का दूध अस्सी रुपये लीटर और भैंस का दूध सौ रुपये लीटर। लेकिन अभी जो पिछली घोषणा की है उसके हिसाब से दूध की कीमतें अभी तक मिल नहीं रही है। आज आपने फिर घोषणा कर दी कि पैंतालीस रुपए लीटर गाय का दूध और पचपन रुपए भैंस का दूध, इस बात को सुनिश्चित करेंगे। लेकिन घोषणा करने के बाद मेरा मुख्यमंत्री जी से इस बात के लिए भी आग्रह है कि कम से कम उनको लागू भी करो, उनको उस दिशा में आगे बढ़ाने के भी प्रयत्न करो। आपने Himachal Pradesh में हजारों संस्थान चले हुए, खुले हुए संस्थान बंद किए हैं, उसके लिए कोई आपने जिक्र नहीं किया। आपने Himachal Pradesh में इस बात के बारे में कोई जिक्र नहीं किया कि आपने रेवेन्यू जनरेट करने के रास्ते क्या होंगे। अब बातें तो कह रहे हैं आपकी, हमारा एक्साइज पॉलिसी के अंतर्गत हमारे Himachal Pradesh में बहुत बड़ा इंक्रीज आ रहा है, लेकिन हकीकत क्या है? दस और ग्यारह परसेंट की ग्रोथ तो हर साल पहले भी आती थी, अब की बार वो बारह परसेंट तक आ गई है, बारह परसेंट से ऊपर जा नहीं रही है। और ऐसी सूरत में लोगों को फिर झूठ बोलने की बात कर रहे हैं तो मैं समझता हूं कि ये उचित नहीं होगा। आपने फिर योजनाओं की शुरुआत की है, सुखाश्रय पहले शुरू की थी, उसमें भी लोगों के बीच में एक हास्य का विषय बना कि अपने नाम के साथ योजना जोड़ दी, और आज और योजनाओं का भी जिक्र किया है, और जिसमें आपने एक सुख आरोग्य योजना का जिक्र किया है, सुख शिक्षा योजना का जिक्र किया है। फिर अपने नाम के साथ योजनाओं का जिक्र करने से लोगों को उसका लाभ नहीं मिलता है जब तक योजनाएं लोगों तक पहुंचाने के लिए काम ना किया जाए। और इसके अलावा आपने कुछ, कुछ वर्ग के लिए जो घोषणा की है वो घोषणा मात्र इसलिए किए हैं कि ठीक इस बजट के बाद लोकसभा का चुनाव, और लोकसभा के चुनाव आने की वजह से आपको लग रहा है कि अब लोगों को, लोगों को गुमराह करना चाहिए, लोगों को फिर से उस प्रकार से जिस प्रकार से आप सफल हो गए पहली बार Himachal Pradesh में पिछली बार झूठी गारंटी दे करके सरकार बनाने में, लेकिन मैं ये कहता हूं कि भरोसा टूट चुका है, विश्वास टूट चुका है। अब बार-बार झूठ बोल करके आप लोगों का विश्वास नहीं जीत सकते हैं। अब के बाद आपको सारी चीज को लेकर के ये झेलना पड़ेगा। और मैं दूसरी बात इसके साथ ये भी कहना चाहता हूं कि Himachal Pradesh में इस बजट में गरीब लोगों के लिए क्या राहत दी आपने। आपने Himachal Pradesh में एक बात का जिक्र किया है, आपने जिक्र किया कि हमने आपदा में बहुत बड़ा पैकेज दिया जो देश में किसी राज्य में नहीं। मात्र घोषणा करने से पैकेज की बात पूरी होती है क्या? आप हकीकत में देखिए कि जमीन में क्या पात्र व्यक्तियों को वो राहत मिली है क्या? कितने लोगों को मिली? चुनिंदा लोगों को मिली है। आज भी जो लोग, लोग घर बेघर हुए पड़े हैं आपदा के कारण, अभी तक उनके केसेस ही नहीं बन पाए हैं, उनको राहत मिली नहीं। और आप चुन चुन करके राहत अगर दे रहे हैं तो अपने पार्टी के, अपने दल के लोगों के लिए दे रहे हैं। इस बात को लेकर के भी कोई बात छिपी नहीं है, आंकड़े आपके सामने आ रहे हैं। इसलिए मैं आपके आज के इस बजट को जो माननीय मुख्यमंत्री जी ने आज प्रस्तुत किया है, उस बजट को सिरे से खारिज खारिज करता हूं। बेरोजगार सड़कों पर धरने पर बैठे हैं, आउटसोर्स कर्मचारी जो नौकरी पर लगे थे नौकरी से निकाल करके वो धरने पर बैठे हैं, कर्मचारी समय पर सैलरी ना मिलने वाले हैं, चाहे वो एचआरटीसी है, चाहे वो एचपीटीडीसी है, चाहे वो हिमाचल प्रदेश इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के कर्मचारी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा इंस्टाग्राम पेज himachal dot Kesari.